प्रूप मंत्रा आयरुवेदिक फेस वाश यह कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयरुवेदिक वाश दी है पेड़ सफा पहली राज से यह सर दिखाता है और इसके आदम भी नहीं पलती पेड़ सफा हरोग दफा दिल्ली के जांगिरपुरी में हुई हिंसा पर मंत्री विश्वास कैलास सारंग का बयान का हिंसा दुर्भागेपुर्ण और मंत्रियों का ट्वीट का नतीज़ा राजपुर में आप सांसर डॉक्टर पार्ठक का आया बड़ा बयान का 36 गर में आम आदमी पार्ठी होगा एक विकल्प चकरपुर में पुलिस के ऑपरेशन प्रहार से अपराधियों के उड़े चैन अववैत अतिक्रमर पर चला बुल्डोजर कोरिया में अपनी मांगों के लेकर मंद्रेगा करमियों का अंदोलन जारी क्रमचारियों ने गेज नदी में खड़े रहकर किया जल सत्याग्रा चदरपुर के वन विभाग के चौकी की रक्सा भगवान भरो से फरनीचर और फिटिंग का समान ले उड़े चोड देखते रहे करमचारी नमस्कार मैं हूँ निश्य दूबे और आप देख रहे हैं रफ्तार मीडिया MPCC Special के इस खास बुलेटिन में आपका स्वागत है दिल्ली के जांगिर पूरी में हुई हिंसा पर मंत्री विश्वास कलास सारंग का बयान सामने आया है ऐसे लोग जो अपनी तुष्टी करण की राजनीती के कारण समुदाए विशेश को वर्गलाने का काम करते हैं तो उसका रियक्शन यही होता है अवेशी दिगविजे सिंग राहूल गांधी लगतार तुस्टी करन की राजनीती को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं जब इस तरह का एक्षन होता है तो उसके पीछे दिगविजे सिंग जैसे लोगों के ही ट्वीट का ही असर होता है पुलिस काम कर रही है और घरगोन में अगौन को तुनियस्त नाबूद हमने कर दिया और घरगोन का जो दुआ दिखने को मिला है दंगे के बाद दंगाई और दंगाई के परीवार वाले अब पनहा माग रहे हैं और हम ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि इस तरह की घटना की पुन्रावरत्ती ना हो शिवरा सिंग चोहान जी ने कहा कह दिया है कि मद्ध पदेश में गुंडाई, बदमाशी, दंगाई, दबंगाई, माफिया गिरी नहीं चलेगी और इसलिए वो दंगाई जिन्हों ने दंगा किया पत्थर फेके उनको आइडेंटिफाई कर उनको जेल तो हम भेजी रहे हैं और उनकी अकूट संपत्ती जो उन्होंने अनरगल तरीके से हासिल की है उसको भी नेस्त नाबूत कर रहे हैं सांसेट डॉक्टर संदीप पाठक सांसेट बनने के बाद 36 गर में उनका आगमन हुआ है उस दौरान आम आदमी पार्टी के 36 गर इकाई की कारेकरताओं ने उनका गरम जोसी के साथ एरपोर्ट पर स्वागत किया सांसेट पाठक पतरकारों से रूबरू होने के लिए ड्रायपूर प्रेस कलब पहुंचे जहां उनका आम आदमी पार्टी को 36 गर में एक विकल्प के रूप में बताया सांसेट डाक्टर पाठक ने कहा कि 36 गर में आम जनता कॉंग्रेस और भाजपा को 21 साल तक का समय दिया है लेकिन हासिल कुछ नहीं हुआ डरते हैं ये सारी दोनों से त्रस्त हो चुकी है अब जनता को विकल्प चाहिए अब विकल्प के रूप में आम आदमी पार्टी ने पहले दिल्ली में और अब पंजाब में प्रूफ किया है तो कल का जो सिनारियो था जो आप कह रहे थे आज वो सिच्वेशन और सिनारियो बदल गया है जन ग्रॉली में इन दिनों भीशर गर्मी को लेकर कॉंग्रेस के पुर्फ जिलाध्यक जीवा नेता प्रविन सिंग्चवान ने का कि जिला अधोगिक इकाईयों से घिरा हुआ है जिस कारण से यहां का तपमान अत्यधिक रहता है और वर्तमान में जिले की सरकारी और हाइड्रेशन की चपेट में आ रहे हैं इन प्रस्तितियों को ध्यान में रखते हुए जनहीत में जिला प्रशाषन ततकाल स्कूलों में अवकाश कराने की घोशना करें और साथ ही सिक्षकों को भी अवकास दिलाए जाए श्रकारी जिले में एक दर्बी काफी बनुल हुई है जो कि हमारा स्कूलों में ज़रत और दियोकिक एकारियों से घिराबन हैं जिस कारण से यहां का तापमान हमेशा अधीत रहता है और सरकारी वो प्रवेट स्कूले वर्तमान में सर्चानित हैं जो छोटे बच्चे हैं बीमारी की काफी सिकाथे मिल रही है लोग की चपेट डिहांडेशन की चपेट जिला पुषासन को चाहिए कि जल्हित को ध्यान में रखते हुए इस कुर्णों में ततकार और कास दिलाए साथी साथ सिच्छ अपने दो सुत्रिय मांगों के लिए गचार एप्रेल से अंदोलन कर रहे मंद्रेगा कर्मियों दौरा रास्टी राजमार के किनारी गेस नहर में जल्ट सत्यग्रा किया किया इस दौरान जिला पंचायत के अधिकारियों के साथ बैंकूनपूर जनपत पंचायत में पदस ये सत्यग्रा कर रहे मंद्रेगा कर्मियों ने अपने हाथों में मांग संबन्दी बैनर और सर पर नियमीति करन की टोपी लगा कर घंटो पानी में खड़े रहे आंदोलन कर रहे मंदरे का कर्मियों ने बताया कि जब तक प्रदेश शरकार अपने वाइदे को अनुसार नियमिती करन की हमारी मांग को पूरा नहीं करती हैं हम इसी तरह आंदोलन करते रहेंगे दे कारी मन्डियगा जिला पंचैर पूरिया जिले के सभी अधिकारी करमशारी ने आपस जुड़ा 6-3 मांगों को लेकर हरताल में हैं हम सभी 6 Dagre Habits Hasan द्वारा जो अपनी व्यंत्रेस्टों में वादा किया तक हम 10 दिनके अंदर में आपके नियमिती कराड करेंगे अब बक्तो चला एक छोटी सी ब्रेक का फोरा नोटेंगे कर दो